Hello everyone, my name is Aadhar Jain और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel THELEGALBENCHBAR. I am back with another video. आज हम डिस्कस करने वाले हैं public international law के बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। काफी लोगों के आप लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा ज्यादा दीजिए जिससे हमको हेल्प मिलेगी। तो इस वीडियो में काफी कुछ एक्सप्लेनेशन होने वाला है। ऑलमोस्ट हर क्वेश्चन मैं एक्सप्लेन करूंगा, इंपॉर्टेंट प्रोविजंस बताऊंगा, जो भी आर्टिकल्स हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के या फिर आपके यूएन के जो आर्टिकल्स हैं वो भी इंपॉर्टेंट हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप UGC NET Law के एग्जाम के लिए सीरियस हो तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि बहुत कुछ यहाँ पर आपको मिलेगा जिससे आपके एग्जाम में क्लियर करने में काफी कुछ हेल्प होगी। तो चलिए without wasting any more time let's start with our video. सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है। आपको ड्रिल तो मालूम ही होगी, क्वेश्चन बोलूंगा, चार ऑप्शन बोलूंगा, ज्यादा टाइम नहीं रुकेंगे और आपको पॉज करके आपका आंसर देना है, फिर आपको वीडियो कंटिन्यू करना है। चलिए पहला क्वेश्चन है डुअलिज्म थ्योरी सेज। ऑप्शंस आपके सामने हैं। International law and municipal law of a state are two distinct separate and self contained legal system. Option B, international law does not form part of the internal law of a state. C, both A and B, D, none of the above. चलिए फटाफट से इसका आंसर बताइए। And the right answer is answer C. Answer C, both A and B बोलता है। डुअलिज्म थ्योरी जो है इसी बारे में बात करता है कि international law and Muslim law जो है ये दोनों ही अलग अलग हैं, ये ऐसा डुअलिज्म थ्योरी में बताया गया है। और international law जो है ये फॉर्म नहीं करता part internal law of state का, मतलब international law हो गया और एग्जाम्पल ले हम इंडिया का जो लॉ हो गया, ये दोनों ही अलग अलग है, ठीक है। और international law जो है इंडिया का पार्ट नहीं बन सकता अनटिल एंड अनलेस जो है इंटरनल जो लॉ जो है वो international law को खुद पर अप्लाई करे, या मतलब या उसके कुछ प्रोविजंस खुद के अंदर लाए। अगर आपको डिटेल में समझना है डुअलिज्म थ्योरी के बारे में तो आप, मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है जहां पर मैंने public international law का नेचर, वहां पर ज्यूरिस्ट ने क्या बोला, अलग-अलग चार पांच छह थ्योरी वहां पर डिस्कस की गई थी, मोनिस्ट थ्योरी, डुअलिज्म थ्योरी, तो वो आप जाके चेक कर सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा इस वीडियो की, तो वो आप देख सकते हैं, या फिर एंड में भी, वीडियो के एंड में भी आपको वो लिंक मिल जाएगी। चलिए पहला क्वेश्चन हो गया, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्वेश्चन टू बात करता है under which of the following articles of United Nation the General Assembly may establish such subsidiary organs as it deem necessary for the performance of it functions. तो आपको बताना है कौन से आर्टिकल में ये बात बोली गई है कि जनरल असेंबली जो है वो एस्टेब्लिश कर सकती है सब्सिडरी ऑर्गन्स, जो भी, आ, फंक्शंस हैं उनको परफॉर्म करने के लिए। ऑप्शंस आपके सामने है आर्टिकल 21, आर्टिकल 20, आर्टिकल 23 एंड आर्टिकल 22। चलिए आंसर बताइए।
And the right answer is answer D. Article 22 है जो कि बात करता है कि जनरल असेंबली जो है एस्टेब्लिश कर सकती है सब्सिडरी ऑर्गन्स जो भी फंक्शंस हैं उनको परफॉर्म करने के लिए। तो यहाँ पर कुछ एक्सप्लेनेशन एज सच है नहीं, आर्टिकल 22 में सिंपली ये बात लिखी हुई है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन थ्री। क्वेश्चन थ्री बात करता है, एक मैक्सिम है, इसका मतलब आपको बताना है, इसका मतलब क्या है। मैक्सिम का नाम है pacta tertis nes nocent nec prosunt. Means that options आपके सामने है कि only the parties to international treaty are bound by it. B बात करता है the fundamental और material circumstances under which a treaty is concluded change, then the change becomes a basis for the avoidance or termination of a treaty. C बात करता है treaty is void if at the time of its conclusion it conflicts with and preemptory norm of general international law, और D none of the above. चलिए फटाफट आंसर बताइए। And the right answer is answer A. Answer A है only the parties to international treaty are bound by it. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको इसको याद कर लेना है, आपको नोट्स बना लेना है अगर आप नोट्स नहीं बना रहे हैं तो, या फिर ये पीडीएफ जो है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी तो वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं और इसको एग्जाम से पहले पढ़ सकते हैं। चलिए, तो इसका आंसर ए है, बात करता है कि only the parties to international treaty are bound by it. ये एक लैटिन फ्रेज है जिसका मतलब ये है कि जो ट्रीटी है वो बाइंड करती है सिर्फ और सिर्फ पार्टीज को। आप क्लियरली यहां पर देख पा रहे होंगे, इसलिए मैंने एक्सप्लेनेशन भी ऐड किया हुआ है। A treaty bind the parties and only the parties. Thus it states that binding power of a treaty is limited only to the consenting party. मतलब जो कंसेंट दे रहे हैं कि वो खुद बोल रहे हैं कि हाँ ये हम पर अप्लाई, हम ट्रीटी को साइन कर रहे हैं, ये हम, हम इसको अप्लाई करेंगे खुद के ऊपर, तो ही है। अदरवाइज जो है उनके ऊपर बाइंडिंग उन्हीं के ऊपर है जो पार्टीज है, जो पार्टीज नहीं है उनके ऊपर बाइंड नहीं कर सकते। इसलिए कोशिश की जाती है कोई भी ट्रीटी होती है कि उसमें सब जो है कंसेंट भरे जो भी पार्टी मेंबर्स है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन फोर। क्वेश्चन फोर बात करता है Anzilotti says that the binding force of international law is based on. इससे मुझे याद आया कि आपको बताना है कि जितने भी जो ज्यूरिस्ट हैं, एंजिलोटी ने क्या कहा, हॉलैंड ने क्या कहा, ओपिनम ने क्या कहा, ये सब आपको मालूम होने चाहिए क्योंकि काफी क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं इस प्रकार के, तो आपको ये मालूम होना चाहिए। यहां पर पूछा गया है कि एंजिलोटी ने ये कहा है कि binding force of international law ये बेस्ड है किसके ऊपर, तो चार ऑप्शंस है आपके सामने। पहला, the supreme fundamental norm as principle known as pacta sunt servanda, B the consent of the state, C the fact that the state have agreed to abide by it and for that purpose they have self restrained themselves, and D none of the above. चलिए इसका आंसर बताइए। And the right answer is answer A, जो कि बात करता है supreme fundamental norm norm as principle known as pacta sunt servanda.
एंजिलोटी ने कहा है। तो सबसे पहले तो हम समझ लेते हैं पैक्टा संट सर्वेंडा का मतलब क्या है। इसका मतलब है एग्रीमेंट मस्ट बी कैप्ट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस पे पहले भी कई क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो इसको आप मैक्सिमम को अच्छे से सुन लीजिएगा कि इसमें बोला गया है कि ये ओल्डेस्ट प्रिंसिपल है international law का। It is one of the oldest principle of international law, और ऐसा माना जाता है कि अगर ये नहीं होगा तो कोई भी इंटरनेशनल एग्रीमेंट जो है ना वो बाइंडिंग नहीं होगा या एनफोर्सिएबल नहीं होगा। जैसा कि मैंने एक्सप्लेनेशन ऐड किया, आप उसमें पढ़ पा रहे होंगे, without such a rule no international agreement would be binding और एनफोर्सिएबल। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एंजिलोटी ने ये कहा है, क्वेश्चन घुमाकर भी आ सकता है कि ये ऐसा कुछ किसने कहा, किस ज्यूरिस्ट ने कहा। तो एंजिलोटी ने कहा है कि बाइंडिंग फोर्स जो है international law की ये बेस्ड है supreme fundamental norm as principle known as pacta sunt servanda. और इसका मतलब क्या होता है, एग्रीमेंट मस्ट बी केप्ट, कि इसके बिना जो है वो बाइंडिंग या एनफोर्सेबल नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की ओर। क्वेश्चन नंबर 5 आपको देखने को मिलता है असर्शन और रीजन से काफी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अब यहाँ पर कुछ आर्टिकल्स की बात और यहाँ पर हम उन आर्टिकल्स को एक्सप्लेन भी करने वाले हैं आपको कि किस आर्टिकल में क्या कहा गया है। असर्शन बोलता है कि आर्टिकल 10 जो है यूएन चार्टर का, ये बताता है, ये पावर देता है जनरल असेंबली को very wide deliberative functions except in respect of those matters which are being considered by security council, मतलब उन मैटर्स को छोड़कर। रीजन बात करता है द रिजोल्यूशन और declaration of general assembly are not binding upon the states, they are merely recommendations. Options आपके सामने है, क्या ए एंड आर दोनों सही हैं, क्या आर जो है करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ए का, ऐसे ही बी सी डी। फटाफट से इसका आंसर बताइए। I hope आपने आंसर दे दिया होगा, आपको मालूम है वीडियो को पॉज कर देना है क्वेश्चन आंसर ऑप्शंस के बाद। And the right answer is answer B. Answer B है कि दोनों ही स्टेटमेंट सही है, बट are जो है करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है ए का। ये हमें बहुत ही क्लियरली समझ में आ रहा है और ये आपका जून 2018 में आपका पूछा गया क्वेश्चन है। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इतना कोई टफ नहीं है। अब आर्टिकल 10 आपको मालूम होना चाहिए क्या बात करता है। अब देखिए, अब जो जनरल असेंबली के जो रिजोल्यूशन होते हैं ना, सबसे पहले मैं आपको बता दूं रीजन के बारे में अगर हम बात करें तो जनरल असेंबली के जो रिजोल्यूशंस होते हैं इसको आप बिल्कुल दिमाग में बिठा लीजिएगा, ये रिकमेंडेशंस होते हैं, ये मैंडेटरी नहीं है, ये रिकमेंडेशन है, इसलिए ये not legally binding on member states. ये क्या है, लीगली बाइंडिंग नहीं होते, इसलिए बोला जाता है consensus has evolved a way to ensure the widest possible implementation of general assembly के डिसीजन जो है सब पर लागू हो, इसलिए कोशिश की जाती है कि सब उस पर सहमत हो, जितने भी मेंबर्स जितने भी देश हैं वो सब सहमत हो तो वो ऑब्वियसली खुद पर अप्लाई कर लेंगे, अदरवाइज क्या होगा कि जरूरी नहीं है क्योंकि ये लीगली बाइंडिंग नहीं है। उसके बाद चलिए आर्टिकल 10 समझते हैं। आर्टिकल 10 और आर्टिकल 12 पढ़ना बहुत ही जरूरी है। आर्टिकल 10 बात करता है जनरल असेंबली जो है वो डिस्कस करेगी, मतलब वो डिस्कस कर सकती है कोई भी question on any matter within the scope of present charter, मतलब जो चार्टर जो लॉ है, जो भी जहां भी लॉज लिखे हुए हैं वो जनरल असेंबली जो डिस्कस कर सकती है क्वेश्चन और मैटर सिर्फ छोड़कर कौन से, except as provided in article 12।
और ये जो है रिकमेंडेशन दे सकती है general assembly to member of United Nations को या फिर सिक्योरिटी काउंसिल को या फिर दोनों को ऑन एनी सच क्वेश्चन और मेंबर्स। ये जनरल असेंबली के पास एक तरीके से पावर है कि क्वेश्चन मैटर्स वगैरह पे वो किसको दे सकते हैं रिकमेंडेशन, यूएन को और सिक्योरिटी काउंसिल को, बट एक्सेप्ट 12 में जो दिया है आर्टिकल उसको छोड़कर। अब आर्टिकल 12 क्या बात करता है? आर्टिकल 12 बात करता है कि जो सिक्योरिटी काउंसिल जो है, जो अपने पावर्स वगैरह यूज कर रही है in respect of any dispute या सिचुएशन वगैरह आती है, ठीक है, जो भी फंक्शन इसको असाइन किए गए हैं इस प्रेजेंट चार्टर में, यूएन चार्टर में, जो भी फंक्शन इसको सिक्योरिटी काउंसिल को दिए गए हैं और इनका इस्तेमाल करते साथ जनरल असेंबली जो है वो कोई भी रिकमेंडेशन नहीं दे सकती with regard to dispute और situation unless security council so request. मतलब सिक्योरिटी काउंसिल जो है आपकी ये पहले रिक्वेस्ट करेगी, किसको रिक्वेस्ट करेगी, किसको, जनरल असेंबली को, और फिर जनरल असेंबली उस पर कुछ बोल सकती है, मतलब क्या दे सकती है, रिकमेंडेशन दे सकती है। वरना जनरल असेंबली के पास पावर ही नहीं है कि वो उस मुद्दे पर रिकमेंडेशन दे पाए until and unless security council क्या ना कर दे उसको, जब तक वो रिक्वेस्ट ना करे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। आर्टिकल 10, आर्टिकल 12 जो है इंपॉर्टेंट है यूएन चार्टर के, इनको आप जो है या तो साइड में लिख लो या फिर मैं एक प्लान भी कर रहा हूँ, एक ऐसा वीडियो बनाऊंगा जहां पर जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं यूएन के जो हो गए वो, एंड साथ ही साथ जो आईसीजे जो है आपका इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, उसके भी जो आर्टिकल्स हैं उनको भी इंपॉर्टेंट जो भी हैं हम उनको डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही जल्दी ऐसी वीडियो आपको देखने को मिल सकती है। इसके पहले ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ public international law पे, अगर आपने वो नहीं देखी है तो वो जाके देखिए, वो काफी इंपॉर्टेंट है, उसमें काफी कुछ थ्योरीज जो है मैंने डिस्कस की हैं। और गाइस वन मोर थिंग, ऐसी वीडियोस बनाने में बहुत टाइम लगता है और बहुत मेहनत लगती है, तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो लाइक जरूर करिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे आपको ऐसी वीडियोस और भी मिलती रहे। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन सिक्स, क्वेश्चन सिक्स बात करता है which of the following statements are correct. तो ऐसे क्वेश्चन को सबसे पहले ये पढ़ना है कि ये करेक्ट पूछा गया है या not correct पूछा गया है। इनमें काफी बच्चे जो है गलत कर जाते हैं क्वेश्चन और फिर आग, घर आके उनको बहुत अफसोस होता है। Then ये जो क्वेश्चन है आपका जून 2018 में पूछा गया है, ऑप्शंस आपके सामने हैं, तो बताइए इन चार में से कौन से करेक्ट है कौन से नहीं। सबसे पहला है all members of United Nations are ipso facto the members of the statute of ICJ. दूसरा, आईसीजे जो है वहां पर 25 जज की बात की जा रही कंसिस्ट करता है जो कि इलेक्ट किए जाते हैं जनरल असेंबली में। सी बात की जा रही है, मतलब sorry elected by general assembly, general assembly elect करता है। सी बात कर रहा है द जजेस ऑफ the ICJ are elected for a term of 5 साल के लिए इनका टर्म पीरियड होता है। डी बात कर रहा है ऑल द डिसीजंस ऑफ आईसीजे ये मेजोरिटी ऑफ जजेस के बेसिस पर होते हैं। आंसर आप ऑप्शन आपके सामने है, फटाफट से आंसर बताइए।
And the right answer is answer C. Answer C है जो कि बात करता है किस बारे में, A and D are only correct, मतलब ए जो है आपका ये सही है एंड डी जो है ये सही है। तो सबसे पहले बता दूं, all members of United Nation, ipso facto का मतलब आपको अगर नहीं मालूम है तो आप, अ, उसको इंटरप्रेट ही नहीं कर पाओगे। तो इप्सो फैक्टो मतलब होता है बाय द फैक्ट इटसेल्फ, ये आपको मालूम होना चाहिए, इसको आप कहीं पर भी लिख लें, इंपॉर्टेंट है ये। बाय द फैक्ट इटसेल्फ मतलब जो भी यूनाइटेड नेशन के मेंबर्स है ना, वो बाय द फैक्ट इटसेल्फ ही मेंबर्स हैं किसके, आईसीजे के। तो सबसे पहला इस चीज को ध्यान रखिएगा, ये सही है। देन अगर हम बात करें बी की, तो बात कर रहा है आईसीजे कंसिस्ट ऑफ 25 जजेस, तो ऐसा नहीं है, ये यहाँ पर 15 जजेस होता तो बात कुछ अलग होती, ठीक है। और भी हम डिटेल में भी आगे मैंने इसका एक्सप्लेनेशन पूरा लिखा हुआ है, हम वहां पर पढ़ेंगे कि यहाँ पर कौन-कौन इसको अपॉइंट करता है। जैसे यहाँ पर बोला है जनरल असेंबली, इसके साथ-साथ यहाँ पर सिक्योरिटी काउंसिल भी होना चाहिए था, तो आपका ये स्टेटमेंट सही होता। सी बात कर रहा है जजेस of international court of justice are elected for a term of 5 years. तो चलिए इसको मैं बताऊंगा, वहीं पर एक्सप्लेन करेंगे, दो बार एक्सप्लेनेशन करने का मतलब नहीं है। देन डी बात करता है ऑल द डिसीजन ऑफ आईसीजे, ये बेसिस होता है मेजोरिटी ऑफ जजेस पे, तो ये बिल्कुल सही है। तो ए एंड डी आपके सही है, बी एंड सी गलत है। और ये आर्टिकल 93 है जो इस बारे में बात करता है कि जो मेंबर्स हैं यूनाइटेड नेशन के, ये इप्सो फैक्टो पार्टीज होते हैं आईसीजे के। तो ये आर्टिकल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है इस पर, तो इसको कहीं पर स्टार मार्क कर लें या पीडीएफ डाउनलोड करके आप इसको आराम से नोट्स बना सकते हैं। तो आर्टिकल 93 इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। आगे बढ़ते हैं। देन आईसीजे जो है ये इसको कहा जाता है वर्ल्ड कोर्ट। अब मैंने पूरा आईसीजे यहां पर एक्सप्लेन किया हुआ है आपको। देखिए गाइस, अगर आप पीआईएल अच्छे से करना चाहते हैं public international law, तो आईसीजे, यूनाइटेड नेशन, जितने भी यूनाइटेड नेशन के 6 ऑर्गन्स हैं उनके बारे में डिटेल में पढ़ लो, कितने मेंबर्स हैं, अ, कब बना, कहां पर इसका, कहां पर इसका हेडक्वार्टर कहां पर है और कितने मेंबर रिप्रेजेंट कर सकते हैं, टर्म पीरियड क्या है, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको मालूम होनी चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं आईसीजे के बारे में थोड़ी सी जानकारी लेते हैं। आईसीजे जो है वर्ल्ड कोर्ट कहा जाता है, ये मेन जुडिशियल ऑर्गन है यूनाइटेड नेशन का। आपको मालूम होनी चाहिए टोटल 6 ऑर्गन है, राइट। ये एस्टेब्लिश हुआ जून 1945 में by the charter of United Nation obviously, और इसने 6, अ, अप्रैल जो है 1946 से इसने काम शुरू किया। अब सबसे पहले हम बात करें तो इसकी प्लेस हेडक्वार्टर कहां पर है, तो at the Peace Palace in the Hague Netherland में ये जो है सीट ऑफ द कोर्ट जो है ये पीस पैलेस पर है, हेग नीदरलैंड। 6 प्रिंसिपल ऑर्गन है जिसमें से एक ये है, ये एकमात्र ऐसा है जो कि लोकेटेड नहीं है न्यूयॉर्क में, बाकी सारे ऑलमोस्ट जो है न्यूयॉर्क में लोकेटेड हैं, ये एकमात्र ऐसा है न्यूयॉर्क में लोकेटेड नहीं है। बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू चल रहे हैं, एक एक लाइन जो है यहाँ पर आपको एमसीक्यू, असर्शन रीजन और इस तरीके से करेक्ट नॉट करेक्ट वाले ऑप्शन में पूछे जा सकते हैं।
अब जो ये कोर्ट का रोल क्या है थोड़ा सा ये भी समझ लेते हैं। तो कोर्ट जो है आपको ऑलरेडी समझ में आ रहा होगा, सेटल करता है लीगल डिस्प्यूट्स, जो कि जो भी अलग-अलग स्टेट से, मान के चलो इंडिया पाकिस्तान का कोई मुद्दा है और ये इंटरनेशनल कोर्ट में जाके करना चाहते हैं उसको सॉल्व, तो अब आपस में ये पार्टीज को खुद आना होता है, इंटरनेशनल कोर्ट किसी को नहीं बुलाता। तो legally dispute submitted to it by state, state submit करेंगे, ठीक है, तो फिर लीगल डिस्प्यूट जो है कोर्ट सेटल करेगा। एंड साथ ही साथ में ये एडवाइजरी ओपिनियन भी देता है लीगल क्वेश्चन पे, अगर उसको रेफर किया जाता है यूनाइटेड नेशन के ऑर्गन या फिर स्पेशलाइज्ड एजेंसी के द्वारा, ठीक है। तो कोर्ट डिसाइड करता है डिस्प्यूट बिटवीन कंट्रीज, जो कि बेस्ड है वॉलंटरी पार्टिसिपेशन की बात करता है कि खुद से आ रहे हो तो ठीक है, right. If a state agrees to participate, अगर आप एग्री कर रहे हो पार्टिसिपेट करने में प्रोसीडिंग में, तो फिर आपको मानना भी पड़ेगा कोर्ट का आदेश। तो ये ऑब्लिगेटेड कंप्लाई करना with the court's decision, right. उसके बाद और भी इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं, आईसीजे जो है कंपोज करता है 15 जजेस, जो प्रीवियस क्वेश्चन हमने देखा, ठीक है, इस पर बेस्ड है कि आईसीजे जो है 15 जजेस होते हैं जो कि इलेक्ट किए जाते हैं 9 ईयर टर्म्स के लिए। वहां पर 5 साल लिखा था, याद आ रहा होगा आपको, ये 9 साल के लिए इलेक्ट होते हैं। और ऑफिस और भी कुछ डिटेल है, बट इतना ज्यादा यहाँ पर एक्सप्लेनेशन मैं नहीं दे सकता उतना डिटेल का कि कैसे कैसे कितने कितने वाले कब, अ, अ, री एलिजिबल होते हैं, क्या होता है, उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे, ठीक है। बेसिक जो है वो आप समझते जाएं। ऑल राइट, देन अब ये इलेक्ट किसके द्वारा हो रहा है यहाँ पर, तो United Nation General Assembly and Security Council, ये आपका दूसरा, जो दूसरा आपने देखा था वहां पर लिखा हुआ था सिर्फ जनरल असेंबली, तो वहां पर जनरल एंड सिक्योरिटी काउंसिल दोनों मिलकर जो है 15 जजेस इलेक्ट करते हैं। देन कोर्ट जो है इंक्लूड नहीं करेगा more than one national of the state, मतलब इंडिया से एक ही व्यक्ति इलेक्ट हो सकता है और भी कोई देश से एक ही होगा, एक से ज्यादा नहीं होंगे, वरना क्या होगा कि जो मेजोरिटी पर डिसीजन होता है ना, तो हो सकता है इंडिया इंडिया वाले एक साथ हो जाए, है ना, तो वैसा नहीं होगा, इसलिए उन्होंने बोल दिया court may not include more than one national of the same state. I hope आपको समझ में आया होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात हो रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन 7 बात करता है which of the following statements are not correct. अब आप देखो यहाँ पर अगर आप इसको करेक्ट गलती से पढ़ लो तो पूरी ही, अ, मतलब गंगा उल्टी बह जाएगी, राइट। तो नॉट करेक्ट की बात कर रहा है, कौन से करेक्ट नहीं है। ऑप्शंस आपके सामने है। ए बात करता है in accordance with the provision of article 7 of the United Nation Charter, Security Council is one of the principal organ of United Nations. ठीक है, ठीक है, हमने अभी पढ़ा जस्ट थोड़ी देर पहले कुछ कुछ इससे रिलेटेड। बी बात करता है first Security Council came into being in twelfth January 1946। ये आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकते अगर आपको बी नहीं मालूम है कि इस डेट को बनी नहीं बनी, तो इसलिए मैंने बोला कब बनी कब फोर्स में आई, ये सब चीजें मालूम होना चाहिए। सी बात कर रहा है Dumbarton proposal, it was finally decided. इस प्रपोजल जब ये कॉन्फ्रेंस कन्वेंशन हुआ था तो डिसाइड किया गया था कि एस्टेब्लिश किया जाएगा ऑर्गन को in the form of Security Council. D बात कर रहा है कि 10 नॉन परमानेंट मेंबर होंगे सिक्योरिटी काउंसिल को, जिनको इलेक्ट करेगा जनरल असेंबली 5 साल के लिए। फटाफट से आंसर बताइए कौन से गलत है।
And the right answer is B, C and D are not correct. ये जो है ये सही नहीं है, ये सही है, ठीक है। मतलब आंसर तो आपका सी एंड डी है, ठीक है, बस मैंने सही या गलत के उसमें बताया कि सी एंड डी जो है गलत है, बाकी जो ऊपर के दो हैं सही। चलिए एक एक को पढ़ते हैं। बात कर रहा है आर्टिकल 7 की, तो मैं आपके लिए ऑलरेडी लेकर आया हूं। नेक्स्ट स्लाइड में हम आर्टिकल 7 डिस्कस करेंगे, जहां पर इस तरीके से बताया गया है कि आर्टिकल 7 सिक्योरिटी, देखो सबसे पहले ये बेसिक मालूम है सिक्योरिटी काउंसिल जो है यूनाइटेड नेशन का ऑर्गन है। अगर नहीं मालूम है तो भैया बहुत बड़ी प्रॉब्लम में हो आप, ठीक है, अगर आपको नहीं मालूम है तो ये बेसिक चीजें मालूम होनी चाहिए, ठीक है। सिक्योरिटी काउंसिल ये अगर हमको इतना मालूम है तो हम एक तुक्का भी लगा सकते हैं कई बार अगर क्वेश्चन ऐसे नहीं बनते हैं तो, ठीक है, आप चांस ले सकते हो ऐसे क्वेश्चन में, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग तो है नहीं, तो चांस दिया जा सकता है, ठीक है, कि हाँ यार चलो आर्टिकल 7 में दिया होगा। तो पहला ये हो गया। दूसरा फर्स्ट सिक्योरिटी काउंसिल, ये नहीं मालूम तो ना यहाँ पे तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी। फर्स्ट सिक्योरिटी काउंसिल जो है 12 जनवरी 1946 को आई, तो ये आपको मालूम होना चाहिए। बाकी दो नहीं है। डम्बर्टन प्रपोजल में सिक्योरिटी काउंसिल से रिलेटेड नहीं ऐसी कोई बात हुई थी, मतलब बहुत सारी चीजें डिस्कस हुई थी, बट यही इस जो फाइनली ये डिसाइड नहीं था, ठीक है। देन डी बात करता है नॉन परमानेंट मेंबर 5 साल के लिए नहीं, जहां तक मुझे मालूम है 2 साल के लिए होते हैं। चलिए इनको और अच्छे से समझते हैं एक्सप्लेनेशन के थ्रू। ऑलराइट, आपके सामने स्क्रीन पर आर्टिकल 7 है। आर्टिकल 7 बात करता है there are these are established as principal organ of United Nation. कौन कौन से हैं अब आपको पढ़ लीजिए यहां पर, अगर आपको नहीं मालूम है 6 कौन कौन से ऑर्गन है यूनाइटेड नेशन के। पहला जनरल असेंबली, दूसरा सिक्योरिटी काउंसिल, तीसरा an economic and social council, चौथा ट्रस्टीशिप काउंसिल, फिर आईसीजे आ गया आपका इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, और फिर सेक्रेटरिएट। तो ये है आपके 6 ऑर्गन्स, ऐसा आर्टिकल 7 में बोला गया है, राइट। और इसके बाद आगे बढ़ते हैं, तो ये आपका आर्टिकल 7 हो गया, एक पॉइंट क्लियर हो गया। अब आ जाते हैं दूसरे पे। यूएन चार्टर देता है सिक्योरिटी काउंसिल को प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस चीज के लिए, मेंटेन करने के लिए इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी। अब ये जो काउंसिल है ना, ये कभी भी कन्वीन की जा सकती है जब भी ऐसा लगेगा कि पीस को भाई थ्रेटन किया जा रहा है, ठीक है, है ना, खतरा वगैरह है पीस को, तो ये करा जा सकता है। In contrast to the decision made by General Assembly, all member states जो है ना ये ऑब्लिगेटेड है यूएन चार्टर में कि to carry out security council का जो डिसीजन होगा उसके हिसाब से चलना। अब बात करते हैं और भी मेन जो पॉइंट जहां पर एमसीक्यूज बनते हैं कि सबसे पहला कि 15 मेंबर्स होंगे, ठीक है। अभी आपको मालूम होगा कि 5 जो है परमानेंट होते हैं और ये परमानेंट वालों के पास क्या होता है, वीटो पावर होता है, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है वीटो पावर, राइट। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, 10 जो है नॉन परमानेंट होते हैं, ठीक है, नॉन परमानेंट होते हैं, इनके पास वीटो पावर नहीं होता और ये इलेक्ट किए जाते हैं 2 साल के लिए, ठीक है। अब आपको मुझे बताना है कि इंडिया परमानेंट में आता है, नॉन में। चलिए सामने ही दिख रहा है तो मैं बता देता हूँ, इंडिया जो है परमानेंट में नहीं आता। क्या होता है, वीटो पावर का इस्तेमाल करके ना चाइना हर बार इंडिया को बनने नहीं देता परमानेंट मेंबर, ठीक है, वो मना कर देता है। रूस वगैरह हर बार हमेशा साथ देता है इंडिया का कि हाँ परमानेंट मेंबर बना दिया जाए इंडिया को, बट ये मना कर देता है चाइना, क्योंकि कोई भी वीटो पावर का इस्तेमाल करके इस तरीके से कर सकता है। अब जो 10 नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं उसमें इंडिया भी आता है और ये दो-दो साल में वो होते रहते हैं, ठीक है। तो ये 2 साल के लिए अपॉइंट किए जाते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है सिक्योरिटी काउंसिल के लिए ना, अलग से पढ़ना पूरा कि क्या क्या कहां पर क्या चीज है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो I hope आपको आपका एक्सप्लेनेशन मिल गया होगा, राइट, और आपको आपका आंसर भी मिल गया होगा प्रीवियस क्वेश्चन में। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, एट पे आके बात करते हैं। अब देखिए साइड में दो लिस्ट दी हुई है, एक दिए हुए हैं आपको यहाँ पर आर्टिकल्स जो कि आईसीजे के आर्टिकल्स हैं, यूनियन चार्टर के नहीं, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा। तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के आर्टिकल्स हैं और साइड में यहाँ पर प्रोविजन दिए, तो कुल मिलाकर मतलब कौन से आर्टिकल किस बारे में बात करता है ये है, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चन काफी देखने को मिलते हैं और ऑब्वियस सी बात है कि आप बहुत सारे आर्टिकल्स याद नहीं कर सकते, बट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स तो आप कर सकते हो जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो। तो बताइए ऑप्शंस आपके सामने हैं, law applies by the ICJ, then binding force of the decision of ICJ, then C बात करता है इंटरिम मेजर्स और रिलीफ से रिलेटेड किस आर्टिकल में बात की गई है, और डी बात करता है international courts power to allow a state to intervene, जिसमें वो पार्टी भी नहीं है, मतलब दो पार्टी लड़ रही हैं, एक पार्टी भी नहीं है और आके वो बीच में इंटरवीन कर रहा है, तो ऐसा किस आर्टिकल में कहा गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। चलिए फटाफट से आंसर बताइए। And the right answer is answer A. A बात करता है कि सबसे पहले ए का जो है ये हो गया आपका 3, ठीक है, आर्टिकल 38 बात करता है ICJ, law applies by the ICJ. Then आपका बी का हो गया फोर्थ, तो ये किस बारे में बात करता है, binding force of the decision, ICJ का जो भी डिसीजन होगा वो बाइंडिंग फोर्स है, आर्टिकल 59 बोलता है। देन सी का हो गया आपका 1 इंटरमेजर रिलीफ जो है आर्टिकल 41 में, और डी का एक लास्ट बचा आपका आर्टिकल 62। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा कि जो स्टेट पार्टी नहीं है वो भी इंटरवीन कर सकता है कब, बट हाँ ये सब चीजें हैं कि वो परमिशन लेनी होती है, पहले वो रिक्वेस्ट करता है, फिर आईसीजे परमिशन देगा, तब वो ऐसा कर सकता है, ये आर्टिकल 62 बोलता है। तो I hope आपको यहाँ पर क्लियर होगा, ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, एक बार इनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, लिख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देन आपका सामने है क्वेश्चन 9, बात करता है जस कोजेंस मींस, इसका मतलब क्या है। ऑप्शन सामने है the principle which forms the norm of international law that can not be set aside, B rules of ancient customary international law which are rendered redundant in modern times, C rules developed from a bilateral treaty which was found universal, D none of the above. चलिए फटाफट से आंसर बताइए। And the right answer is answer A. Answer ये बात करता है principle which forms the norms of international law that can not be set aside. मतलब ये कुछ ऐसे प्रिंसिपल हैं international law के, ऐसा लॉ है, ऐसा रूल्स कह लो आप international law के, जिनको सेट असाइड नहीं किया जा सकता, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी से कोई भी स्टेट एस्केप नहीं कर सकता। मतलब इन्होंने ये तक बोल दिया कि जो रूल है ना जस कोजेन का, ये बाइंडिंग है रिगार्डलेस, मतलब इससे फर्क नहीं पड़ेगा पार्टीज कंसेंट दें नहीं दें, ठीक है। इससे भी फर्क नहीं पड़ेगा कि स्टेट की ओन इंडिविजुअल ओपिनियन क्या है, इससे भी फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। वो उन्होंने बोला these rules are too much fundamental, too fundamental for state to escape responsibility, आप इनसे बच नहीं सकते। तो ये उस तरीके के रूल्स होते हैं जो कि can not be set aside. तो I hope आपको आपका आंसर मिल गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर गाइस अभी भी लाइक नहीं किया है तो फटाफट से एक लाइक बनता है, इतनी मेहनत करी जाती है आप लोगों के लिए, तो एक लाइक और सब्सक्राइब अगर आप नए हो तो चैनल को जरूर करें, ऐसी वीडियोस और भी आपको मिलती रहेंगी। देन क्वेश्चन 10 बात करता है according to Triple the difference between international law and municipal law lies in respect of. ये मैं अभी इसके पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है इस बारे में, ट्राइपल ने क्या कहा और international law मुस्लिम लॉ के बीच में डिफरेंस, और हमने रिलेशनशिप के बारे में बात की थी जहां पर बहुत सारी थ्योरीज डिस्कस की थी हमने, ठीक है, डुअलिज्म, मोनिस्ट थ्योरी और भी काफी थ्योरीज थी जहां पर जो बात की गई थी। तो अगर आपको और डिटेल में समझना है तो वहां से जाके आप डायरेक्ट देख सकते हो वो वीडियोस। तो यहाँ पर अपन एक्स्ट्रा फोकट का एक्सप्लेनेशन नहीं रखेंगे बार बार, राइट। तो फटाफट इसका आंसर बताइए। ऑप्शन सामने, A subject and principle, B origin sources, C substantive of law and dynamism of the subject matter, D all of the above. And the right answer is answer D है, ऑल ऑफ द अबव। जो डिफरेंस के बारे में बात की गई है वो इन सब चीजों को बारे में है। आगे बढ़ते हैं question 11, the exponents of transformation theory says that. Transformation theory के बारे में बात की गई है, इस बारे में भी हमने ऑलरेडी वहां पर पढ़ा हुआ है प्रीवियस वीडियो में, जाकर आप देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब जो एक्सपोनेंट्स हैं ट्रांसफॉर्मेशन थ्योरी के, उन्होंने बोला, क्या बोला, ऑप्शन सामने है, for the application of international law, मतलब international law को अप्लाई करने के लिए in the field of Muslim law जो रूल्स हैं international law के उनमें ट्रांसफॉर्मेशन करना होगा, कुछ बदलाव करना होगा। दूसरा बात, बात करता है कि बिगर बदलाव के, अगर बदलाव नहीं करोगे तो international law अप्लाई नहीं हो सकता म्युनिसिपल लॉ में। अब म्युनिसिपल लॉ क्या है ये भी मैंने उस वीडियो में समझाया है, बट आपके लिए मैं इस वीडियो में बता देता हूँ। म्युनिसिपल लॉ मतलब जैसे कि इंडिया है तो इंडिया के जो भी इंटरनल लॉज हो गए वो हो गया आपका म्युनिसिपल लॉ, ठीक है। तो आंसर बताइए फटाफट, आंसर क्या है? मैं आंसर बताता हूं, राइट आंसर है आंसर सी, दोनों ही। मैंने वहां भी समझाया था, ट्रांसफॉर्मेशन थ्योरी बोलती है कि international law को अगर म्युनिसिपल लॉ में अप्लाई होना है तो पहले तो कुछ उसके रूल्स ट्रांसफॉर्म, क्योंकि देखो सबका कस्टम कल्चर अलग होता है, इंडिया का अलग है, दूसरी कंट्रीज का अलग है, तो कुछ ट्रांसफॉर्म, कुछ बदलाव होके उस कंट्री के हिसाब से फिर अप्लाई हो सकता है international law, अदरवाइज अप्लाई नहीं हो सकता। ये आपकी ट्रांसफॉर्मेशन थ्योरी है और इसका आंसर सी है। अगर और डिटेल में आपको जानना है तो वीडियो में आप देख सकते हैं वो वाला। देन आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन 12 बात करता है, ओपेनम ने कहा है, Oppenheim says that international law is the body of rules which are legally binding on the state in their intercourse with each other. ये हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं प्रीवियस वीडियो में। चलिए आंसर आपके सामने है, क्वेश्चन आपके सामने, आंसर बताइए। Incorrect, correct, partly incorrect, partly incorrect. चलिए आंसर बताइए।
And the right answer is it is correct. Open हमने ये कहा है international law जो है बॉडी ऑफ रूल्स है, और वैसे भी international law डील ही क्या करता है, रिलेशन विथ ईच अदर, जो भी स्टेट्स होते हैं ना उनके बीच के रिलेशन के बीच में international law डील करता है, और यही ओपनम ने भी कहा है। आगे बढ़ते हैं गाइज, ये सब जो भी international law की डेफिनेशंस है इंपॉर्टेंट है, किसने क्या कहा, ट्रेडिशनल डेफिनेशन क्या है, मॉडर्न डेफिनेशन क्या है, ट्रेडिशनल में ओपेनम ने क्या कहा, हॉलैंड ने क्या कहा, मॉडर्न में किसने क्या कहा, ये सब पढ़ लेना। एनालिटिकल स्कूल, हिस्टोरिकल स्कूल, ये सब मैंने प्रीवियस वीडियो में कुछ कुछ चीजें डिस्कस की हैं, तो आप वहां से जाके देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन 13 बात करता है कौन से स्टेटमेंट हैं जो कि करेक्ट हैं। ये 2017 में आपका पूछा हुआ क्वेश्चन है, फटाफट से रीड करते हैं और बताते हैं। The General Assembly consists of all the members of United Nations. Each member may not have more than 5 representative. मैंने बताया था कौन कितने रिप्रेजेंट कर सकते हैं, हर उसका पढ़ लेना, सिक्योरिटी काउंसिल का पढ़ लेना, जनरल असेंबली का पढ़ लेना, आईसीजे का पढ़ लेना, ये सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बी बात करता है China, Russia, America, Britain and Italy are the permanent members of Security Council. पीछे पढ़ के आए हैं, आपको याद होगा, ये वाला आपको याद होगा। सी बात करता है members of Economic and Social Council are elected by the Security Council, 1/3 of its members are elected every year by the Security Council for a term of 5 years. D बात करता है all members of United Nation are ipso facto the members, ये अभी हम पढ़ के आए हैं तो इसको भी बताने की जरूरत नहीं, फटाफट से आंसर बताइए। And the right answer is answer A. A बात करता है A and D are correct. तो डी तो आपको ऑलरेडी समझ में आ गया होगा, इसको तो आपको मालूम चली गया था कि हम ऑलरेडी पीछे पढ़ चुके हैं, तो आपको मालूम है कि हाँ ये तो स्टेटमेंट सही है। अब ए क्या बात कर रहा है, ए बात कर रहा है जनरल असेंबली कंसिस्ट करती है all members of United Nation, ठीक है। दूसरा बात करता है each member may not have may not have not more than 5 representative in the General Assembly, ये भी बिल्कुल सही है। इसको ड्रिल में देखते हैं आगे क्या है क्या नहीं है, अभी एक्सप्लेन करेंगे इसको। बी बात कर रहा है China, Russia, America, Britain, Italy. अरे इटली तुम क्या कर रहे हो यहाँ, ये यहाँ कैसे आ गया, ये तो परमानेंट मेंबर्स नहीं है, हमने तो यहाँ पर फ्रांस पढ़ा हुआ है, अभी पीछे हमने देखा था, ठीक है। तो आपको मालूम होना चाहिए फ्रांस जो है ये permanent member Security Council, Italy नहीं है। देन सी बात करता है members of Economic and Social Council elected by the security, 1/3 of its members are elected every year by Security Council for a term of 5 years. ये गलत है, यहाँ पर 3 होता तो शायद कुछ बात अलग होती, ठीक है। चलिए थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन इसका देख लेते हैं। अब ये कुछ आर्टिकल्स हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। आर्टिकल 61 बात करता है इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल जो है कंसिस्ट करती है 54 members of United Nation. Important है, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, जो कि इलेक्ट कौन करता है, जनरल असेंबली। अब यही तो उठा के वो आपको दे देते हैं असर्शन रीजन में कि बताओ क्या ये सही एक्सप्लेनेशन है, नहीं है, क्या ये सही स्टेटमेंट है, नहीं है, इनमें से कितने सही है कितने गलत है। तो यही स्टेटमेंट्स बन के आते हैं, तो आपको इनको अच्छे से पढ़ना है। एटलीस्ट मैं जितना बता रहा हूं उतना भी आप कर लोगे ना तो काफी कुछ लेवल जो है आपका बढ़ जाएगा। तो economic social council total member कितने, 54 है, पहले कुछ 27 28 कुछ हुआ करते थे, अभी 54 हैं ऑफ द यूनाइटेड नेशन जो कि इलेक्ट किए जाते हैं जनरल असेंबली द्वारा।
18 मेंबर्स जो हैं इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल के, ये इलेक्ट होते हैं हर साल for a term of 3 years. ये ध्यान आ रहा होगा, पीछे 5 लिखा था तो हमने गलत कर दिया था वो स्टेटमेंट, ये 3 सही है। और रिटायरिंग मेंबर जो है एलिजिबल होगा इमीडिएट इलेक्शन के लिए। अब इसके अंदर भी बहुत सारी चीजें होती हैं कि इतने वाले इतने होंगे, उतने वाले उतने होंगे, कि ये कितने समय के लिए होंगे, फिर री एलिजिबल होंगे नहीं होंगे, तो उतना डिटेल में अभी हम नहीं जा सकते हैं, बट एटलीस्ट जो भी क्वेश्चन है क्वेश्चन से रिलेटेड एक्सप्लेनेशन मैं आपको दे सकता हूँ। आगे बढ़ते हैं आर्टिकल 23। आर्टिकल 23 बात करता है सिक्योरिटी काउंसिल जो है कंसिस्ट करती है 15 मेंबर्स। ध्यान रखो ऊपर इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल के बारे में बात हो रही है, नीचे सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में बात हो रही है कि 15 मेंबर्स होंगे, जिसमें से 5 होंगे परमानेंट। परमानेंट कौन कौन से होंगे? China, France, Russia, America, Britain, ठीक है। बाकी नॉन परमानेंट मेंबर्स होंगे। बाकी जो होते हैं वो क्या होते हैं? नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं, ठीक है। वो 10 होते हैं और 2 साल के लिए होते हैं, ये हम पढ़ चुके हैं पहले भी। जो नॉन परमानेंट मेंबर्स होंगे सिक्योरिटी काउंसिल के, ये इलेक्ट किए जाएंगे 2 साल के लिए, ये ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। In the first election of non permanent, आप ये चलिए ठीक है छोड़िए इसको। देन थर्ड वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रिप्रेजेंटेटिव के बारे में मैंने आपको बताया था, पढ़ लेना, क्वेश्चन आ जाता है। Each member of security council जो है रिप्रेजेंट करता है one representative. Each member of security council shall have one representative, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आर्टिकल 93 बात करता है जो भी मेंबर्स हैं यूनाइटेड नेशन की इप्सो फैक्टो, तो आर्टिकल 93 मैंने बताया इंपॉर्टेंट है, आपने पढ़ लिया था, ठीक है। फिर बात करता है state which is not a member of United Nation may become a party to the statute of ICJ on condition to be determined. मतलब जैसे हमने देखा ना इप्सो फैक्टो वाली बात की गई कि जो भी मेंबर्स हैं यूनाइटेड नेशन के वो ऑटोमेटिकली मेंबर है आईसीजे के, बट यहां पर बोल रहा है अगर कोई स्टेट मेंबर नहीं है यूनाइटेड नेशन का तो क्या वो पार्टी बन सकता है आईसीजे का? तो बोले हाँ बन सकता है, कुछ कंडीशंस हैं in case by the general assembly upon the recommendation. Security council recommend करेगी तो ही जनरल असेंबली फैसला ले सकती है, वरना आपको मालूम है अगर सिक्योरिटी काउंसिल ने रिकमेंड नहीं किया तो जनरल असेंबली खुद से कुछ नहीं कर सकती। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 14, ये लास्ट नहीं है, इसके बाद एक दो एक आध क्वेश्चन और देखने को मिलेगा आपको। चलिए फटाफट से इसको खत्म करते हैं। एडवाइजरी ओपिनियन क्या आईसीजे दे सकता है कोई लीगल क्वेश्चन पे? ये हम पढ़ चुके हैं जब हमने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस पढ़ा, तब आपको ये मालूम होना चाहिए। जस्टिस थोड़ा सा खिसक गया है यहाँ पे, ये यहाँ कहीं होना चाहिए था, international court of justice on legal question. तो क्या एडवाइजरी ओपिनियन दिया जा सकता है? तो यहाँ पर बोला on the request of security council only, on the request of general assembly only, on the request of both, या फिर on the request of economic and social council if authorised by security council. फटाफट से आंसर बताइए। And the right answer is answer C. C बात करता है कि जनरल असेंबली और सिक्योरिटी दोनों के ही उस पर एडवाइजरी ओपिनियन आईसीजे दे सकता है। ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। इस ये कौन सा आर्टिकल इस बारे में बात करता है, तो इसको आप लिख लीजिए। आर्टिकल 96 इस बारे में बात करता है कि जनरल असेंबली और सिक्योरिटी काउंसिल जो है मे रिक्वेस्ट आईसीजे कि आप भैया इस बारे में एडवाइजरी ओपिनियन दीजिए। जैसा कि कॉन्स्टिट्यूशन भी आपको आता है तो आपको बताना है कि सुप्रीम कोर्ट के पास जो एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन है वो किस आर्टिकल में है, ये आपको बताना है, जहां पर प्रेसिडेंट जो है सुप्रीम कोर्ट से एडवाइस ले सकता है किसी मैटर पे, ये भी इंपॉर्टेंट है। ये आप कमेंट करके मुझे बताइएगा। अगर आप अभी तक वीडियो आपने एंड तक देखा है, आप सीरियस हो इस एग्जाम को निकालने के लिए, तो आपको आंसर करना होगा कि सुप्रीम कोर्ट के पास एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन किस आर्टिकल में है, राइट। इस आर्टिकल को भी अच्छे से पढ़ लीजिएगा, आर्टिकल 96, और वहां भी अच्छे से पढ़ लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन 15, जो कि बात करता है who among the following group of jurists, ये चीफ एक्सपोनेंट हैं of declaratory theory. Chief exponent मतलब जो सिमिलर ओपिनियंस रखते हैं सॉर्ट ऑफ। तो कौन है डिक्लेरेटरी थ्योरी ऑफ रिकॉग्निशन की? अब देखो इसके लिए ना समझना जरूरी है रिकॉग्निशन, जो रिकॉग्निशन थ्योरी है आपकी, रिकॉग्निशन थ्योरी के अंदर ना दो थ्योरी मिलती है देखने को, एक होती है कॉन्स्टिट्यूटिव और एक होती है आपकी डिक्लेरेटरी, ठीक है, डिक्लेरेटरी थ्योरी होती है। ये दोनों ही थ्योरी इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ रिकॉग्निशन भी आपको मालूम होना चाहिए। सबसे पहले इसका आंसर बताइए, पूरा आपको एक्सप्लेन करूंगा, अगर आप एंड तक बने हो तो आपके लिए स्पेशली पूरा एक्सप्लेन करूंगा रिकॉग्निशन, कॉन्स्टिट्यूटिव, डिक्लेरेटरी थ्योरी क्या है। फटाफट से पहले इसका आंसर बता दो, क्या है इसका आंसर। चलिए राइट आंसर जो है इसका वो है answer A, Hall, Brierley, Fisher and Pitt Corbett जो है ये चीफ एक्सपोनेंट हैं। जितनी भी थ्योरीज है ना उनके जो जो चीफ एक्सपोनेंट है अच्छे से पढ़ के चले जाना, काफी क्वेश्चंस आते हैं। ये 2017 में पूछा गया है और भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं अलग अलग थ्योरी के चीफ एक्सपोनेंट के बारे में। चलिए अब आपके लिए अगर आप एंड तक रुके हो तो यार अगर अभी भी वीडियो लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना जिससे वीडियोस मिलती रहे। चलिए समझते हैं रिकॉग्निशन थ्योरी और उसकी जो दो कॉन्स्टिट्यूटिव और डिक्लेरेटिव थ्योरी है वो किस बारे में बात करती है। अब रिकॉग्निशन मतलब क्या समझ में आता है, जैसे कि किसी को रिकॉग्नाइज करना, वही इसका मतलब है। इन्होंने बोला कि एक एंटिटी को स्टेट कहलाने के लिए कुछ फॉलोइंग चीजें होनी चाहिए, कुछ वो पोजेस करता हो, ये एट्रीब्यूट्स मतलब ये क्वालिटीज उसके अंदर एक तरीके से एसेंशियल जो इंग्रेडिएंट्स है वो होने चाहिए एक एंटिटी को स्टेट कहने के लिए। वो क्या क्या है, तो उन्होंने बोला पॉपुलेशन हो, ऑब्वियसली बात है ना, इंडिया के पास पॉपुलेशन है नहीं है, है। टेरिटरी है नहीं है, है। गवर्नमेंट ऑब्वियसली, क्या कैपेसिटी है एंटर कर सकती है relationship with other other states, obviously, तो फिर वो एक स्टेट है, ठीक है। तो इस तरीके से उन्होंने बताया कि एंटिटी को स्टेट बनने के लिए ये सारी चीजें होनी चाहिए, population, territory, government, capacity, enter into relation with other state, ये होना चाहिए। और जब ये पोजेस करते हैं ये एट्रीब्यूट एक स्टेट, और जो एग्जिस्टिंग स्टेट है ना वो इसको एक्नॉलेज करते हैं, तो इसको कहा जाता है रिकॉग्निशन ऑफ स्टेट। अब रिकॉग्निशन को बहुत ही सिंपल भाषा में अगर समझें तो उन्होंने बोला इसको as formal acknowledgement by existing member of international community, मतलब जो ऑलरेडी मेंबर्स हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी के, एग्जिस्टिंग मेंबर्स हैं, वो जब इस चीज को एक्नॉलेज कर लें तो इसको कहा जाएगा रिकॉग्निशन। I hope recognition पहले क्लियर है। अब यहां पर प्रोफेसर जो ओपेनम है, एल ओपेनम, इन्होंने भी कुछ कहा किसके बारे में, रिकॉग्निशन की डेफिनेशन के बारे में। इन्होंने बोला in recognising a state as member of international community the existing state declare that उनके ओपिनियन में जो नया स्टेट है ना ये फुलफिल कर रहा है कंडीशन ऑफ स्टेटहुड जो ऊपर हमने पढ़ी। मतलब ओपेनम ने भी घुमा फिरा के वही बातें कही हैं कि अगर स्टेट को रिकॉग्नाइज करना है, मान के चलो एक किसी एंटिटी को स्टेट रिकॉग्नाइज कर रहे हो, तो जो भी पुरानी आपकी एग्जिस्टिंग स्टेट है ना वो डिक्लेयर कर दें कि हाँ ये स्टेट जो है ना इस सारी कंडीशन फुलफिल कर रहा है, मतलब पॉपुलेशन है, टेरिटरी है, गवर्नमेंट है, कैपेसिटी है, सब कुछ है इसके पास, इसको स्टेट डिक्लेयर कर दो। ये है रिकॉग्निशन थ्योरी। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर दो और थ्योरीज के बारे में बात की गई है जो मेन थ्योरीज है रिकॉग्निशन की, एक है कॉन्स्टिट्यूटिव, एक है डिक्लेरेटरी। अब क्वेश्चन हमारा डिक्लेरेटरी पे था, बट बिकॉज आप एंड तक बने हुए हो तो आपके लिए कॉन्स्टिट्यूटिव भी एक्सप्लेन, रिकॉग्निशन भी एक्सप्लेन और डिक्लेरेटरी भी एक्सप्लेन की जाएगी। कॉन्स्टिट्यूटिव थ्योरी क्या है? देखो सबसे पहले तो चीफ एक्सपोनेंट, देखो इस पीडीएफ को ना डाउनलोड कर लेना, मैं इसको शेयर कर दूंगा टेलीग्राम पर, ठीक है, और उसको डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लेना या फिर नोट्स बना लेना। चीफ एक्सपोनेंट जो है ना इस थ्योरी के, या फिर अभी बना रहा हो तो इससे बेस्ट कुछ हो ही नहीं सकता। जो चीफ एक्सपोनेंट है ना वो है हेगल, एंजिलोटी, ओपेनम, होलैंड। ये जो है ये इसके चीफ एक्सपोनेंट है। अब सोचो आप पिछले बार जो है 2017 में डिक्लेरेटिव थ्योरी के एक्सपोनेंट पूछे गए, तो क्या कॉन्स्टिट्यूटिव थ्योरी के इस बार नहीं पूछे जा सकते? बिल्कुल पूछे जा सकते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो चीफ एक्सपोनेंट है ये है कौन कौन है, हेगल, एंजिलोटी, ओपेनम और हॉलैंड जो है ये कॉन्स्टिट्यूटिव थ्योरी के क्या है, चीफ एक्सपोनेंट है। अब इस थ्योरी के हिसाब से उन्होंने कुछ नहीं, उन्होंने ये बोला है कि जो रिकॉग्निशन है ना, according to this theory recognition clothes the recognized state with rights and duties under international law. मतलब जो रिकॉग्निशन मिल रहा है ना स्टेट को, जब एक स्टेट को रिकॉग्नाइज किया जा रहा है तो उसके पास राइट्स आ जा रहे हैं, ड्यूटीज आ जा रहे हैं international law के अंदर। तो इतना सा यहां पर कॉन्स्टिट्यूटिव थ्योरी बात करी। अब प्रोफेसर ओपेनम ने इस चीज पर क्या बोला, a state is and becomes an international person. मतलब एक स्टेट जो है ना तब ये इंटरनेशनल पर्सन बनता है जब इसको रिकॉग्निशन मिलता है ओनली एंड एक्सक्लूसिवली। मतलब एक स्टेट जो है इंटरनेशनल पर्सन तब ही बनेगा ओपेनम के हिसाब से जब उसको रिकॉग्निशन मिलेगा ओनली एंड एक्सक्लूसिवली। वहीं पर हॉलैंड साहब ने कहा जो रिकॉग्निशन है ना वो एक मैच्योरिटी देता है स्टेट को, and until and unless a state is recognise, जब तक स्टेट को रिकॉग्निशन नहीं मिलेगा उसको राइट्स भी नहीं मिलेंगे अंडर international law. तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है, इन डेफिनेशन को दे देंगे और बोलेंगे बताओ ये हॉलैंड ने कही, ओपेनम ने कही, ब्रायरली ने कही, हेगल ने कही, एंजिलोटी ने कही, तो इंपॉर्टेंट है बॉस। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आता है आप आ जाएं डायरेक्ट डिक्लेरेटरी थ्योरी पे। तो आई होप रिकॉग्निशन हमने समझ लिया, कॉन्स्टिट्यूटिव हमने समझ लिया, अब आते हैं डिक्लेरेटरी पे। अब डिक्लेरेटरी के जो चीफ एक्सपोनेंट है ना ये रहे आपका ऑप्शन। देखो बिल्कुल सिमिलर उठा के इन्होंने, अगर आपने डिक्लेरेटरी थ्योरी पढ़ी थी 2017 में जिन भी लोगों ने, तो उनको ये आंसर बन गया होगा, ठीक है। तो इसी तरीके से आप इस बार कॉन्स्टिट्यूटिव डिक्लेरेटरी पढ़ के जाओ, कई क्वेश्चन वापस से भी पूछे जाते हैं। तो चीफ एक्सपोनेंट जो है ना कौन है, हॉल, Wegener, Brierley, Pitt Corbett and Fisher जो हैं इसके एक्सपोनेंट्स है। अब इस थ्योरी के हिसाब से इन्होंने बोला कि जो नई गवर्नमेंट है ना वो एग्जिस्ट, देखो इन्होंने बोला यार नई गवर्नमेंट एग्जिस्ट तो करती है, अब बात आ रही है कि तुम उसको रिकॉग्निशन दे रहे हो, ठीक है, तो मतलब कुल मिला के बात तो ये हो गई ना कि कुछ ऑलरेडी एस्टेब्लिश है, तुम उसको रिकॉग्निशन दे रहे हो, ठीक है। तो उन्होंने बोला रिकॉग्निशन क्या है ना, ये एक मेयरली फॉर्मल एक्नॉलेजमेंट है through which establish facts are accepted. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बोल दी। रिकॉग्निशन क्या है, सिर्फ एक मात्र फॉर्मल एक्नॉलेजमेंट है कि मतलब ऐसा होता है ना कि आप फॉर्मली एक्नॉलेज कर रहे हो वरना हम थे तो वहीं। तो उन्होंने बोला जो एस्टेब्लिश फैक्ट्स है ना उनको आप एक तरीके से फॉर्मली एक्नॉलेज कर रहे हो, ठीक है। तो जो एक्ट ऑफ रिकॉग्निशन है ना, इन्होंने बोला डिक्लेरेटरी है, ये मेयरली क्या है, डिक्लेरेटरी है ऑफ एन एग्जिस्टिंग फैक्ट। जो फैक्ट ऑलरेडी था उसको आप बोल रहे हो, मतलब अगर आप बोलो कि पांच रुपए का नोट ऑलरेडी था, उसको बोलो कि आज से ये पांच का नोट, तो अरे भाई वो तो ऑलरेडी था ना, तो मतलब कुल मिलाकर मेयरली डिक्लेरेटरी है of an existing fact under international law. तो आई होप आपको ये सारी थ्योरीज और जितना भी हमने यहाँ पर पढ़ा है समझ में आया होगा गाइस। बहुत मेहनत लगती है, अगर वीडियो एंड तक देखा है तो लाइक जरूर करना और कमेंट्स में बताना कि आपको और किन सब्जेक्ट्स पर चाहिए वीडियोस, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ धीरे-धीरे उन पर वीडियोस बनाऊंगा। चलिए थैंक यू सो मच। अगर आप एंड तक रुके हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को THELEGALBENCHBAR। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care.